सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को तपाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नुश्कार दोस्तों मैं जीद आपका स्वागत करता हूं में आज हम बात करने वाले होंडा की एक कॉंपक्ट एस वी होंडा वेजल के बारे में दोस्तों होंडा को गाल है इसके स्पपिशिशंड्वी उर प्राइस के बारे मारं करी अपक्रिया घaran सकती है मैं सबसे पहले बात करते तो फैह कंवा ते कार कफी कि चम्याक हिए जैसे कि में अप्ने देखा आप अच्छा गरिल भी दिया हुए इसको इसकार की लंध Фुएंट 2022есть width 1770 mm है और height 1605 mm है second बात करते हैं इंडियर के बारे में दोस्तों इसका dashboard जो है वो काफी अलग है current car से जो इंडिया में available है और इसका जो AC वेंट से यह flat दिये हुए center tunnel जो है वो काफी premium feel करा थी जैसे कि अपने nexon में देखा है लेकिन इसकी quality उससे काफी अच्छी है इसमें मिलता है आपको 8 inch का touchscreen और rear AC वेंट आपको नहीं मिलते हैं लेकिन I expect कि जो AC वेंट दिये हुए वो काफी powerful होगे पूरी car को cool करने के लिए third engine के बारे में बात करते हैं दोस्तों इसमें 1.5 liter petrol और 1.8 liter diesel engine यूज़ किया गया है जैपान में लेकिन इंडिया में अगर यह car launch होती है तो इसमें आएगा 1.5 liter petrol और 1.5 liter डीजल जो आपने current WRV और BRV में देखा है Honda Vezal में 6-speed manual और CVT transmission अवेलेबल होगा last में बात करते है प्राइज और launch date के बारे हैं दोस्तों इसकी प्राइज होगी 10 लाग से 15 लाग के बीच में जो सीधे सीधे compare करेगी करेटा के साथ Jeep Compass से भी compare कर सकती है लेकिन फिर भी Jeep Compass इस car से बहुत आगे है दोस्तों launch date के अगर मैं बात करूँ तो ये होगी September 2018 या फिर Civic के बात हो सकती है या फिर Civic के पहले हो सकती है लेकिन ये car इंडिया में जरूर आएगी शायद Honda इस car को Auto Expo 2018 में showcase कर सकती है Honda वेजल के बार हमें ये सब information अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को like जरूर कर देना और cars के specifications, features, unknown facts, news, reviews और tutorials के लिए इस चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा Thank you so much